हेलो एवरीवन, मैं हूं sumanroy and welcome back to my channel. So आज हमारे video का जो टॉपिक है वो atmakaraka के ऊपर रहेगा और इसके ऊपर बेस करके आप कैसे आपके soul purpose बोल लीजिए या फिर ये जो आपका लाइफ है इसमें आपके जर्नी के बारे में आप और भी डिटेलिंग में जान पाएंगे और कहीं ना कहीं आपको अपने बारे में और अपने marriage के बारे में भी यहाँ पे कुछ ना कुछ जानने को ज़रूर मिलेगा। तो video को ज़रूर एंड तक देखते रहिए। बट उससे पहले अगर अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है then please subscribe to TheAstroViddyalaya channel and also press the bell icon ताकि इस चैनल से रिलेटेड कोई भी वीडियोस आप मिस ना करें। और अगर आपको ये video थोड़ा सा भी इन्फॉर्मेटिव लगे देन एक लाइक कर दीजिएगा, कमेंट में अपना ओपिनियन ज़रूर बताइए कि video कैसा लगा और video को जो लोग astrology फॉलो करते हैं उन लोगों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। हमेशा खुश रहिए, यही प्रार्थना के साथ डिस्कशन पे चलते हैं। अभी देखिए ये बहुत सिंपल सा कॉन्सेप्ट है जो कि karakamsa lagna के ऊपर बेस्ड है। karakamsa lagna क्या है, इसको आपको कैसे चेक करना है, इसके बारे में मैंने प्रीवियस वीडियोस में भी डिस्कस किया है। तो यहाँ पे देखिए फर्स्ट ऑफ ऑल आपको चेक कर लेना होगा कि आपके चार्ट में highest degree planet कौन सा प्लैनेट बन रहा है, मतलब कौन सा प्लैनेट आपका atmakaraka है। अभी देखिए navamsa चार्ट में वो प्लैनेट मतलब atmakaraka कौन से राशि में जाके बैठा है। लास्ट स्टेप आपको ये चेक करना होगा कि जिस राशि में आपका atmakaraka planet navamsa में बैठा है वो राशि आपके lagna chart का कौन से हाउस का राशि बन रहा है, कौन से हाउस का साइन है। मतलब एक दो एग्जाम्पल के थ्रू मैं यहाँ पे आप लोगों को समझाने की कोशिश करती हूँ। सपोज किसी का कर्क लगन का horoscope है, ठीक है, और यहाँ पे उनका highest degree planet बन रहा है वीनस। अभी वीनस navamsa चार्ट में अगर यहाँ पे आप लोग चेक करेंगे तो सपोज navamsa चार्ट में वीनस जाके बैठा है यहाँ पे धनु राशि में, ठीक है। तो अभी कर्क लगन का कुंडली मैंने बोला तो धनु राशि कर्क लगन का सिक्स्थ हाउस का साइन या राशि यहाँ पे देखा जाएगा। तो सिक्स्थ हाउस से रिलेटेड ये पर्सन का कुछ ना कुछ soul purpose, karmic जर्नी जो भी है वो यहाँ पे जुड़ा हुआ रहेगा। ऐसे ही सपोज किसी का मिथुन लगन का horoscope है तो मिथुन लगन का horoscope है, यहाँ पे highest degree planet सपोज बन रहे हैं शनि, तो शनि navamsa चार्ट में जाके बैठ गया है यहाँ पे कैंसर साइन में। तो कैंसर साइन मिथुन लगन के horoscope का कौन से हाउस का साइन होगा, सेकेंड हाउस का साइन होगा। तो इसका मतलब यहाँ पे सेकेंड हाउस से रिलेटेड उनका कुछ ना कुछ karmic बैगेज या फिर soul purpose इस जन्म में ज़रूर रहेगा। तो हम इसी के ऊपर डिस्कस करेंगे कि आपका जो karakamsa lagna बोल लीजिए या फिर atmakaraka आपके लगन चार्ट में जिस भी हाउस के साथ उसका एक सिग्निफिकेशन यहाँ पे उसका क्रिएट हो रहा है, उसी को लेके हम लोग डिस्कस करेंगे। इसको हम karakamsa lagna ही बोलेंगे, तो हम ऐसे यहाँ पे डिस्कस करेंगे कि आपका karakamsa lagna लगन चार्ट का मतलब जिस भी हाउस में प्लेस्ड होगा उसी के ऊपर आप कैसे अपने soul purpose के बारे में या karmic जर्नी के बारे में और चीज़ें यहाँ पे जान पाएंगे। ठीक है, तो चलिए ज़्यादा देर ना करते हुए सीधे डिस्कशन पे चलते हैं। अभी देखिए आपका जो karakamsa lagna यहाँ पे आपका बन रहा है वो अगर लगन चार्ट के फर्स्ट हाउस में आपको मिल रहा है तो यहाँ पे जनरली आपका जो soul purpose है ना वो कहीं ना कहीं इस जन्म में सेल्फ इम्प्रूवमेंट या पर्सनालिटी डेवलपमेंट के साथ बहुत ज़्यादा कनेक्टेड रहेगा। आप जितना ज़्यादा खुद के ऊपर काम करोगे, अपने पर्सनालिटी को और ज़्यादा इम्प्रूव करने के ऊपर काम करोगे, उतना ज़्यादा आप लाइफ में यहाँ पे प्रोग्रेस अचीव कर पाएंगे। ठीक है, और यहाँ पे जनरली ये भी देखा जाता है कि आप लाइफ में खुद का एक नेम, फेम या स्टेटस बनाना चाहते हैं और यहाँ पे ना आपको अपने हेल्थ के ऊपर भी बहुत ज़्यादा ध्यान रखना होगा। मतलब एक डिसिप्लिन में लाइफस्टाइल लीड करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, अदरवाइज़ यहाँ पे कुछ ना कुछ हेल्थ रिलेटेड प्रॉब्लम्स भी आपको आ सकती हैं। और यहाँ पे देखिए फर्स्ट हाउस के साथ कनेक्टेड है, मतलब अगर आपके अंदर बहुत ज़्यादा ईगो है या फिर आप बहुत ज़्यादा सेल्फ सेंट्रिक बन रहे हो तो वो कहीं ना कहीं आपके marriage या रिलेशनशिप के लिए प्रॉब्लमेटिक साबित हो सकता है। तो इस चीज़ को यहाँ पे आपको ध्यान रखना होगा। ठीक है, बट ओवरऑल अगर आपका जो karakamsa lagna है वो लगन चार्ट के फर्स्ट हाउस के साथ कनेक्टेड हो रहा है तो ये जनरली शुभ माना जाएगा, बिकॉज आपका जो soul purpose या फिर जो karmic जर्नी है वो कहीं ना कहीं आप इस जन्म में उसको कंप्लीट कर पाएंगे। अगर आप खुद से एफर्ट करेंगे, खुद से इनिशिएटिव्स लेंगे तो ज़रूर आप लाइफ में प्रोग्रेस अचीव कर पाएंगे। ठीक है, अभी अगर आपका जो karakamsa lagna है वो लगन चार्ट के सेकेंड हाउस के साथ कनेक्टेड हो रहा है, इसका मतलब ये है कि इस जन्म में आपका कहीं ना कहीं जो पर्पस है या फिर आपका जो karmic जर्नी है वो सेकेंड हाउस से रिलेटेड चीज़ों के साथ कनेक्टेड होगा, जैसे फैमिली के साथ या फिर मनी या सेविंग्स के साथ बहुत ज़्यादा कनेक्टेड होगा। मतलब यहाँ पे देखिए आप कितना ज़्यादा लाइफ में फाइनेंशियल स्टेबिलिटी यहाँ पे अचीव कर रहे हैं वो आपका मेन कंसर्न होने वाला है। और यहाँ पे आपको कहीं ना कहीं आपके सेविंग्स को भी बहुत ज़्यादा ध्यान से रखना होगा और फैमिली मेम्बर्स के हेल्थ के ऊपर भी आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखने की ज़रूरत है। आप कहीं ना कहीं एक सिक्योर फैमिली लाइफ यहाँ पे चाहते हो। और यहाँ पे जनरली ये भी है कि आप अपने फूड हैबिट्स के ऊपर भी बहुत ज़्यादा ध्यान रखिए, अदरवाइज़ अगर आप का मतलब कुछ ना कुछ मतलब कुछ खाने की तरफ कुछ एडिक्शन वगैरह है तो उससे रिलेटेड आपको आगे चल के कुछ हेल्थ प्रॉब्लम्स भी आ सकती हैं। और यहाँ पे अपने वाणी या स्पीच के ऊपर आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखने की ज़रूरत है, बिकॉज वो कहीं ना कहीं आपके मनी एरिया, फैमिली लाइफ से बहुत ज़्यादा कनेक्टेड है। सपोज़ अगर आप फैमिली मेम्बर्स के साथ जब भी कम्युनिकेट कर रहे हैं तो मतलब यहाँ पे बहुत ज़्यादा अच्छे से उन लोगों से बात करने की कोशिश कीजिएगा, तो यहाँ पे आपका जो मनी एरिया है ना वो भी बहुत ज़्यादा आप उसमें भी ग्रोथ देख पाएंगे। तो ये चीज़ें यहाँ पे देखी जाती हैं, ठीक है। और यहाँ पे देखिए सेकेंड हाउस में पड़ रहा है तो आप लोग कुछ ना कुछ फाइनेंस रिलेटेड फील्ड में भी जुड़े हुए रह सकते हो, या फिर कुछ क्रिएटिव फील्ड से भी, या फूड रिलेटेड हॉस्पिटलिटी इंडस्ट्री से भी आपका कुछ कनेक्शन यहाँ पे बन सकता है, या अगर आप लोगों का कुछ फैमिली बिजनेस है तो आप उसको भी आगे बढ़ा सकते हैं, ठीक है। अभी अगर आपका जो karakamsa lagna है वो थर्ड हाउस के साथ कनेक्शन बना रहा है तो यहाँ पे मैं बोलूँगी कि इस जन्म में आपका जो soul purpose है वो कहीं ना कहीं आपके खुद के एफर्ट्स के साथ बहुत ज़्यादा कनेक्टेड रहेगा। मतलब ये देखिए फ्री विल का हाउस होता है थर्ड हाउस, तो यहाँ पे आप जितना ज़्यादा एफर्ट देंगे उतना आप लाइफ में ग्रोथ अचीव कर पाएंगे। और यहाँ पे कहीं ना कहीं अगर आपके सिबलिंग फिगर्स हैं तो उनके साथ भी आपका कुछ karmic जर्नी यहाँ पे देखा जा सकता है, या फिर जो नेबरहुड में लोग हैं तो उनके साथ भी यहाँ पे कुछ ना कुछ आपका पर्पस जुड़ा हुआ रह सकता है। मतलब उन लोगों के साथ जितना अच्छी तरीके से आप लोग कम्युनिकेट करेंगे उतना ज़्यादा आप लाइफ में आगे बढ़ पाएंगे। यहाँ पे कम्युनिकेशन के ऊपर काम करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होगा। लाइफ में ट्रैवलिंग वगैरह भी यहाँ पे देखा जा सकता है। और यहाँ पे मैं बोलूँगी अगर आप लोग खुद का कुछ बिजनेस भी कर रहे हैं या ऑनलाइन रिलेटेड कुछ एंटरप्रेन्योर टाइप ऑफ, तो वो भी आपके लिए सही साबित हो सकता है। यहाँ पे जनरली मैं बोलूँगी कि थर्ड हाउस देखिए हॉबीज़ को भी दिखाता है, तो अगर आपका मतलब आ, किसी चीज़ के ऊपर हॉबी वगैरह है तो उसको भी आप प्रोफेशन पे यहाँ पे कन्वर्ट कर सकते हैं। तो ऐसी चीज़ें यहाँ पे देखी जाएंगी। और अगर यहाँ पे देखिए थर्ड हाउस में सपोज़ कुछ मैलिफिक्स बैठ गया या थर्ड हाउस का लॉर्ड ख़राब जगह में चला गया तो कहीं ना कहीं भाई बहनों से बहुत ज़्यादा इश्यूज़ आपको यहाँ पे मिल सकता है, या फिर आप बहुत ज़्यादा गलत टाइम पे करेज या जो साहस है वो शो कर देते हो जहाँ पे ज़रूरत नहीं है, तो इसकी वजह से अननेसेसरी कन्फ्लिक्ट्स वगैरह भी आपको यहाँ पे लोगों के साथ दिखने को मिल सकता है, ठीक है। तो ये चीज़ें यहाँ पे देखी जाएंगी। और यहाँ पे अगर थर्ड हाउस किसी तरीके से एफ्लिक्टेड हो रहा है तो अगर आप लोग कुछ ड्राइव वगैरह करते हैं, मतलब कुछ व्हीकल ड्राइव करते हैं, तो थोड़ा सा केयरफुल रहिएगा, बिकॉज उससे रिलेटेड कुछ प्रॉब्लम्स या एक्सीडेंट्स वगैरह भी आप लोगों को हो सकता है, तो थोड़ा सा केयरफुल रहिए, ठीक है। अभी देखिए आपका जो karakamsa lagna है वो यहाँ पे लगन चार्ट में फोर्थ हाउस के साथ कनेक्टेड है, तो यहाँ पे मैं बोलूँगी आपका जो soul purpose है वो कहीं ना कहीं इनर हीलिंग के साथ कनेक्टेड है। मतलब आप अपने इमोशंस को कितना ज़्यादा बैलेंस कर पा रहे हैं उसके साथ कनेक्टेड है। देखिए फोर्थ हाउस आपके चाइल्डहुड को भी दिखाता है, तो अगर चाइल्डहुड में आपका जो वैल्यूज़ या एथिक्स है वो आप का सही से ग्रो हुआ है तो यहाँ पे आप लाइफ में इजीली प्रोग्रेस कर पाएंगे।
बट अगर आपका कुछ चाइल्डहुड ट्रॉमा वगैरह रहा है, फैमिली में बहुत ज़्यादा कन्फ्लिक्ट्स आप लोगों ने देखा है, तो इमोशनल लेवल पे आप कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत वीक फील कर सकते हैं। मतलब छोटी छोटी बातों से आपको दुख पहुंचना, तो ये चीज़ें मतलब एक बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिव नेचर आपका यहाँ पे हो सकता है। आप भी एक फैमिली पर्सन हैं और आप भी कहीं ना कहीं एक सिक्योर फैमिली लाइफ चाहेंगे। घर के साथ, घर के मेंबर्स के साथ, मदर के साथ आपका बहुत ज़्यादा लगाव यहाँ पे देखा जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे देखिए फोर्थ हाउस अगर यहाँ पे मैलिफिक बैठा है तो मैं यहाँ पे सजेस्ट करूँगी कि आप अगर अपने बर्थ प्लेस से थोड़ा दूर जाके कुछ काम करें तो वो आपके लिए ज़्यादा बेहतर रहेगा। यहाँ पे कहीं ना कहीं आपके प्रॉपर्टी रिलेटेड मैटर्स के साथ भी आपका कुछ यहाँ पे पर्पस या लाइफ जर्नी का कनेक्शन यहाँ पे देखा जाएगा। और यहाँ पे देखिए वैसे भी आप बहुत ज़्यादा काइंड हार्टेड और केयरिंग एक पर्सन होंगे और यहाँ पे आप अगर कोई भी हीलिंग रिलेटेड प्रोफेशन के साथ कनेक्टेड हो जाए तो वो आपके लिए अच्छा रहेगा। या फिर अगर आप कुछ प्रॉपर्टी रिलेटेड प्रोफेशन हो गया, रियल एस्टेट से रिलेटेड, तो वो भी आपके लिए यहाँ पे सही साबित हो सकता है, ठीक है। बट यहाँ पे देखिए फोर्थ हाउस के साथ यहाँ पे जब भी कनेक्शन बन रहा है ना, तो आप बहुत decision in fact relationship matter में भी इमोशन के ऊपर बेस करके ले लेंगे। तो यहाँ पे थोड़ा बहुत लॉजिकल होना भी ज़रूरी है और मदर का या मदर फिगर का काफ़ी इन्फ्लुएंस आपके ऊपर रह सकता है और आपका जो नेचर है उसके साथ मदर के नेचर के साथ बहुत ज़्यादा सिमिलरिटीज़ भी यहाँ पे देखी जाएंगी, ठीक है। तो ये चीज़ें यहाँ पे शो करता है। अभी देखिए आपका जो karakamsa lagna है वो आपके लगन चार्ट के फिफ्थ हाउस के साथ अगर कनेक्टेड हो तो यहाँ पे मैं बोलूँगी आपका जो soul purpose है वो कहीं ना कहीं आपके बच्चों के साथ बहुत ज़्यादा कनेक्टेड रहेगा, चाइल्ड बर्थ के साथ बहुत ज़्यादा कनेक्टेड होगा। अभी देखिए यहाँ पे अगर पॉजिटिव प्लैनेट्स प्लेस्ड है तो आफ्टर चाइल्ड बर्थ यहाँ पे आपको लाइफ में और ज़्यादा ग्रोथ और सक्सेस ज़रूर यहाँ पे नज़र आएगा। और यहाँ पे आप अपने इंटेलिजेंस को कितना ज़्यादा प्रॉपरली यूज़ कर रहे हैं उसके ऊपर भी आपके लाइफ में आप कितना ज़्यादा प्रोग्रेस कर पाएंगे उसका यहाँ पे कहीं ना कहीं एक कनेक्शन देखा जाएगा। और यहाँ पे ऐसा भी हो सकता है कि आपका कुछ ना कुछ यहाँ पे जो झुकाव है वो क्रिएटिव चीज़ों के ऊपर हो सकता है या फिर स्टॉक मार्केट, शेयर मार्केट, ये सारी चीज़ों के ऊपर भी आपका कुछ इंक्लिनेशन यहाँ पे जा सकता है। यहाँ पे आप अगर टीचिंग फील्ड में जाना चाहें तो वो भी आपके लिए अच्छा रहेगा। यहाँ पे हमेशा ना कुछ ना कुछ लर्न करने की कोशिश कीजिए, कुछ ना कुछ सीखने की कोशिश कीजिए। खुद को हमेशा अगर आप थोड़ा बहुत लर्निंग के ऊपर रखेंगे तो आप लाइफ में बहुत ज़्यादा ग्रो कर पाएंगे। और यहाँ पे देखिए फिफ्थ हाउस कहीं ना कहीं आपके पूर्व पुण्य के साथ भी कनेक्टेड है, तो यहाँ पे कुछ टैलेंट्स आपके पास ऐसा आ सकता है जो कि आपके past life के साथ बहुत ज़्यादा कनेक्टेड हो। और यहाँ पे थोड़ा बहुत स्पिरिचुअल प्रैक्टिसेस भी लाइफ में रखिए, मतलब कुछ मंत्र चैंटिंग वगैरह, स्पेशली फिफ्थ हाउस का साइन देखिए, उस दिन आप अगर कुछ मंत्र चैंट करें तो भी आपके लिए वो चीज़ें बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा, ठीक है। और यहाँ पे देखिए फिफ्थ हाउस में आ रहा है, मतलब लव रोमांस का भी बहुत ज़्यादा सिग्निफिकेंट रोल आपके लाइफ में देखा जाएगा। तो यहाँ पे ऐसा हो सकता है कि आ, मतलब बहुत कम एज में आपको अपने soulmate के साथ मतलब मिलने का मौका मिल जाए, मतलब बहुत अच्छी एक लव स्टोरी आप लोगों का क्रिएट हो और वो जाके आगे चल के marriage में भी कन्वर्ट हो सकता है। बट अगर यहीं पे कुछ मैलिफिक्स बैठ गया या फिफ्थ हाउस का लॉर्ड ख़राब हो रहा है तो लव अफेयर की वजह से भी आपके स्टडीज़ में specially during the time of college कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स यहाँ पे आ सकती हैं। तो इस चीज़ के ऊपर आपको ध्यान रखने की ज़रूरत है। और यहाँ पे मैं बोल सकती हूँ आप लोग खुद भी काफ़ी रोमांटिक पर्सन होंगे और आप आ, मतलब हमेशा एक जो होता है ना कि लोगों से एक एप्रिसिएशन सुनना आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता होगा, तो ये चीज़ें यहाँ पे देखी जाएंगी। और यहाँ पे आप अपने आ, मतलब लाइफ में अपने हैप्पीनेस को किस चीज़ के साथ कनेक्टेड रख रहे हैं ना, वो बहुत मैटर करेगा, बिकॉज फिफ्थ हाउस हैप्पीनेस का भी हाउस होता है। तो इस हिसाब से किसी पर्सन के ऊपर एकदम डिपेंडेंट मत हो जाइए, थोड़ा बहुत अपने हॉबीज़ अपने स्किल्स के ऊपर अगर आप काम करेंगे तो उसी के साथ आपका अगर हैप्पीनेस कनेक्टेड रहा तो वो आपके लिए बहुत ज़्यादा अच्छा साबित हो सकता है, ठीक है। अभी अगर आपका जो karakamsa lagna है वो लगन चार्ट के सिक्स्थ हाउस के साथ कनेक्टेड है, तो यहाँ पे मैं बोलूँगी कि देखिए ये चीज़ थोड़ा सा चैलेंजेस शो करता है लाइफ में, बिकॉज सिक्स्थ हाउस के साथ कनेक्टेड है मतलब आपको ना लाइफ में कुछ ना कुछ ऐसे सर्कमटेंसेस दिखने को मिलेंगे जहाँ पे आप ना अननेसेसरी कॉन्फ्लिक्ट्स में पड़ जाएंगे और वहाँ पे आपको चीज़ें सॉल्व करना होगा। तो मतलब यहाँ पे एक प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल कितना ज़्यादा आपके अंदर है वो यहाँ पे देखा जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे मैं बोलूँगी कि आप अपने रूटीन को बहुत अच्छे से मेंटेन रखिए, मतलब यहाँ पे अच्छे से अपने हेल्थ रूटीन को मेंटेन रखना, अगर आप कुछ फिज़िकल एक्सरसाइज या जिम वगैरह कर रहे हैं वो भी आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। अदरवाइज़ क्या होगा ना, यहाँ पे कुछ ना कुछ हेल्थ इशू आपको हो सकता है, ठीक है। और यहाँ पे अगर आप लोग मेडिकल फील्ड से रिलेटेड कुछ काम में हो वो आपके लिए अच्छा रहेगा, या कुछ लीगल वर्क से कनेक्टेड होना वो चीज़ें आपके लिए अच्छा रह सकता है। और यहाँ पे मैं बोलूँगी कि आ, देखिए लड़ाई झगड़े में पड़ना ये तो सिक्स्थ हाउस का एक वो थीम होता है, बट आप उसको कैसे हैंडल करते हैं वो बहुत ज़्यादा डिपेंड करेगा। अगर आप बहुत ज़्यादा उलझ रहे हो उन सारी चीज़ों में तो आपको दिक्कतें आएंगी। तो थोड़ा बहुत उसको अपने तरीके से हैंडल करना, थोड़ा बहुत कभी-कभी अवॉइड कर देना, वो आपके लिए अच्छा रहेगा। यहाँ पे मैटरनल फैमिली का कुछ ना कुछ इंपॉर्टेंट रोल यहाँ पे देखा जा सकता है। मतलब आपके मदर साइड के जो फैमिली है, मामा जी है, तो उनका कुछ ना कुछ सिग्निफिकेंट रोल यहाँ पे देखा जा सकता है। और आप ना काफ़ी डिटेल ओरिएंटेड पर्सन हो, मतलब छोटी-छोटी चीज़ों को मतलब एकदम डिटेलिंग में देखना, तो ये चीज़ें यहाँ पे देखा जाएगा। तो को, कोई भी यहाँ पे एनालिसिस या रिसर्च वर्क में भी आप लोग अच्छा कर सकते हैं, या कुछ फाइनेंस बेस्ड वर्क हो गया तो वहाँ पे भी आप अच्छा कर सकते हैं। और यहाँ पे देखिए कई बार होता है ना आप बहुत ज़्यादा हाइजीन मेंटेन करके चलना पसंद करते हैं, बट ना रिलेशनशिप में बहुत ज़्यादा नुक्स मत निकालिए, जज मत कीजिए अपने पार्टनर को छोटी-छोटी चीज़ों के ऊपर, अदरवाइज़ कन्फ्लिक्ट क्रिएट होगा। और कई बार आपके अंदर होता है ना एक परफेक्शनिस्ट जो नेचर है वो देखा जा सकता है, तो इसको थोड़ा बहुत कम कीजिए बिकॉज़ ये कहीं ना कहीं आपके रिलेशनशिप में प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। तो ये चीज़ें आपको ध्यान में रखना होगा। घर पे अगर आप कोई पेट रख रहे हैं, डॉग या कैट, तो वो आपके लिए अच्छा रहेगा, या फिर अगर आप स्ट्रे एनिमल्स को फीड करें वो भी आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। आप यहाँ पे आपके घर में अगर कोई काम करने आते हैं, कोई डोमेस्टिक हेल्पर है, तो उनको कहीं ना कहीं सपोर्ट करने की कोशिश कीजिए। तो उनको थोड़ा बहुत यहाँ पे कभी-कभी बोनस दे के या कुछ मतलब आ, आपने कुछ दान में दे दिया तो वो बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा, बिकॉज सिक्स्थ हाउस का एनर्जी इन्हीं लोगों को शो करता है, ठीक है। तो ये चीज़ें यहाँ पे देखी जाएंगी। अभी अगर आपका जो karakamsa lagna है वो लगन चार्ट के सेवेंथ हाउस के साथ कनेक्टेड है, तो यहाँ पे मैं बोलूँगी आपका कहीं ना कहीं जो soul purpose है वो marriage और रिलेशनशिप के साथ बहुत ज़्यादा कनेक्टेड है। मतलब यहाँ पे देखिए marriage के बाद हो सकता है कि आप लाइफ में बहुत ज़्यादा सक्सेस अचीव करें करियर वाइज भी, तो ये चीज़ें यहाँ पे देखी जाएंगी। और कहीं ना कहीं आप ना एक soulmate चाहेंगे लाइफ में, मतलब बहुत लोग ऐसे होते हैं कि अकेले रहना पसंद करते हैं, बट आप उन लोगों में नहीं आते हो। आपको कहीं ना कहीं कंपेनियन की ज़रूरत है लाइफ में, तो आपका soul purpose के साथ भी वो चीज़ें बहुत ज़्यादा कनेक्टेड हैं और आप अपने soul purpose को अचीव भी कर पाएंगे अपने पार्टनर के थ्रू। तो ये चीज़ें यहाँ पे देखी जाएंगी। हाँ, अब अगर अभी सेवेंथ हाउस में कोई मैलिफिक बैठ गया, सेवेंथ हाउस का लॉर्ड ख़राब हो गया, तो पार्टनर के साथ आपका जो जर्नी रहेगा वो बहुत पेनफुल हो सकता है, या फिर बहुत karmic पार्टनर्स आपको मिल सकते हैं, डिले marriage होना, ये चीज़ें यहाँ पे देखी जाएंगी, ठीक है। और यहाँ पे कहीं ना कहीं बिजनेस पार्टनरशिप भी आपके लिए अच्छा रह सकता है। पब्लिक डीलिंग में आप बहुत अच्छे कर सकते हैं, तो यहाँ पे कोई भी ऐसा वर्क जो डायरेक्टली पब्लिक डीलिंग से कनेक्टेड है तो वो आपके लिए अच्छा रहेगा। फॉरेन ट्रैवलिंग वगैरह का भी इंडिकेशन यहाँ पे मिल सकता है, ठीक है। और यहाँ पे मैं बोलूँगी कि ओवरऑल अगर सेवेंथ हाउस के साथ कनेक्टेड है तो आप मतलब दूसरों के साथ कैसे अपना बॉन्डिंग अच्छे से मेंटेन कर रहे हैं, डिप्लोमेटिकली चीज़ें हैंडल करते हैं, तो उसके ऊपर आपका इस जन्म का जो सक्सेस है वो बहुत ज़्यादा निर्भर करेगा। ठीक है, अभी आपका जो karakamsa lagna है वो अगर आपके लगन चार्ट के एट्थ हाउस के साथ कनेक्टेड है तो यहाँ पे मैं बोलूँगी आपका कहीं ना कहीं जो soul purpose है उसको जब आप अचीव करने जाएंगे तो ना बहुत रुकावटें आएंगी, बहुत ज़्यादा अप्स एंड डाउन लाइफ में एक थीम पैटर्न हो सकता है। कहीं ना कहीं ऐसा भी होगा कि लाइफ में आ, किसी एक पर्सन के डेथ के बाद ना आपको अपने पर्पस के बारे में समझ आएगा, बिकॉज ये डेथ और रीबर्थ का हाउस है। तो मतलब ऐसा होगा कि मतलब कुछ एक पेनफुल एक्सपीरियंस के बाद, मतलब जो होता है ना कि मतलब एकदम डेथ लाइक एक सिचुएशन आप ऐसे फेस करने के बाद, बहुत ही ज़्यादा पेन के थ्रू गुजरने के बाद आपको अपने पर्पस के बारे में समझ आना, तो ये हाउस वो चीज़ दिखाता है। बिकॉज एट्थ हाउस देखिए आपका जो साइकिक हीलिंग है ना उसको भी बहुत ज़्यादा यहाँ पे शो करता है। अभी यहाँ पे एट्थ हाउस के साथ कनेक्टेड है, मतलब आप बहुत अच्छे हीलर भी बन सकते हैं, बट हीलर आप तब भी बन सकते हैं जब आपने वो पेन खुद फेस किया है लाइफ में, आपने खुद एक्सपीरियंस किया है, आपने उससे कुछ लर्न किया है, तो आप लोगों को हील कर पाएंगे। हीलिंग एक ऐसी चीज़ नहीं है कि किसी से आपने लर्न कर लिया और आप हीलर बन गए, ऐसा कभी नहीं होता। हर हीलर के लाइफ में कुछ ना कुछ पेनफुल एक्सपीरियंस ज़रूर होता है। ठीक है, तो ये चीज़ यहाँ पे देखी जाएंगी। अगेन रिसर्च की तरफ आपका बहुत इंक्लिनेशन हो सकता है, ऑकल्ट फील्ड के तरफ, ऑकल्ट astrology, ये सारी चीज़ों के बारे में जानना आपको काफ़ी पसंद हो सकता है। इनमें आप अपना करियर भी बना सकते हैं अगर आपके चार्ट में जुपिटर स्ट्रांग है तो। और यहाँ पे मैं बोलूँगी कि कोई भी ऐसा फील्ड जो कहीं ना कहीं जैसे इंश्योरेंस के साथ कनेक्टेड हो तो वो आपके लिए अच्छा रहेगा। यहाँ पे देखिए आपका अपने पार्टनर के साथ जो इंटीमेट लाइफ है वो बहुत ज़्यादा यहाँ पे मैटर करेगा। उसके थ्रू आपको कई बार लेसन्स भी मिल सकते हैं। आप अपने इन लॉज के साथ कैसे अपना रिलेशन मेंटेन रखते हैं वो भी बहुत ज़्यादा यहाँ पे देखा जाएगा। और यहाँ पे प्लैनेट वाइज वेरी करेगा कि इन लॉज के साथ आपका रिलेशन कैसा हो सकता है या फिर इनहेरिटेंस से रिलेटेड आपको कुछ प्रॉब्लम आ सकती है कि नहीं, तो ये सारी चीज़ें एट्थ हाउस से देखा जाएगा। ठीक है, और यहाँ पे मैं बोलूँगी देखिए एट्थ हाउस में आपका जो karakamsa lagna एट्थ हाउस के साथ कनेक्टेड हुआ है तो लाइफ में ना कुछ भी ज़्यादा प्लान मत कीजिए, ठीक है, बिकॉज सडन ट्रांसफॉर्मेशन इसका एक थीम है, तो कभी भी कुछ भी हो सकता है। तो यहाँ पे कुछ ज़्यादा प्लान करके मत चलिए, कहीं ना कहीं यूनिवर्स के ऊपर भी चीज़ें यहाँ पे आपको छोड़ना होगा और यहाँ पे उनके ऊपर ट्रस्ट भी रखिए यूनिवर्स के ऊपर, तो लाइफ में आप लोग ज़रूर एक बहुत अच्छी मुकाम तक जा पाएंगे। और जो भी मिस्टीरियस चीज़ें हैं ना उसके ऊपर आपका मतलब बहुत बचपन से ही एक इंटरेस्ट जाना, इंक्लिनेशन जाना, ये चीज़ें यहाँ पे देखी जाएंगी। तो इससे रिलेटेड आप करियर यहाँ पे ज़रूर चूज़ कर सकते हैं। ठीक है, अभी आपका जो karakamsa lagna है वो लगन चार्ट के नाइन्थ हाउस के साथ अगर कनेक्टेड है तो यहाँ पे मैं बोलूँगी कि आपका जो soul purpose है ना वो कहीं ना कहीं आपके इधर फादर फिगर के साथ भी कनेक्टेड हो सकता है। मतलब उनसे रिलेटेड आपका यहाँ पे कुछ karmic लेसन जुड़ा हुआ रह सकता है या फिर आपका फादर के साथ बहुत अच्छा कनेक्शन यहाँ पे हो सकता है। गुरुओं के साथ, टीचर्स के साथ आपका यहाँ पे कुछ ना कुछ karmic पर्पस ज़रूर यहाँ पे देखा जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे मैं बोलूँगी आप ना जितना ज़्यादा नॉलेज यहाँ पे अचीव करेंगे उतना आपके लिए अच्छा रहेगा। मतलब यहाँ पे अगर आप कुछ हायर स्टडी करना चाहते हैं, पीएचडी वगैरह तक करना चाहते हैं, वो आपके लिए अच्छा रहेगा। आप कहीं ना कहीं मतलब ना थोड़ा बहुत चीज़ें एक्सप्लोर करना चाहते हैं, ठीक है, तो ये चीज़ें यहाँ पे देखी जाएंगी। या फिर देखिए कई बार आपका जो बिलीफ सिस्टम है वो मतलब आ, कई बार बहुत लोगों से ना मैच नहीं होगा। मतलब जिन चीज़ों के ऊपर आप बिलीव करते हैं तो आ, वो कई बार लोगों के साथ ना मैच होना, तो इसको आप कहीं ना कहीं प्रूफ करना चाहोगे, तो ये चीज़ें यहाँ पे देखी जाएंगी। यहाँ पे अगर आप लोग फॉरेन में जाना चाहते हैं, वहाँ पे जाके कुछ पढ़ाई करना चाहते हैं तो उसके लिए अच्छा रहेगा। यहाँ पे लक का सपोर्ट आपको ज़रूर मिल सकता है, बट कहीं ना कहीं आपके लाइफ में जो भी बड़े हैं, एल्डर्स हैं, मतलब एल्डर्स हैं आपके फैमिली में, उनके साथ आप अपना कनेक्शन अच्छे से मेंटेन रखिएगा। जितना ज़्यादा उनका ब्लेसिंग आप यहाँ पे गैदर करते जाइएगा उतना ज़्यादा आप लाइफ में आगे बढ़ पाएंगे, बिकॉज आपका जो लक फैक्टर है वो कहीं ना कहीं इन्हीं लोगों के साथ कनेक्टेड है। और यहाँ पे मैं बोलूँगी थोड़ा बहुत अगर आप कोई रिलीजियस प्रैक्टिसेस के साथ अपने आप को यहाँ पे कनेक्टेड रखते हैं तो भी बहुत ज़्यादा अच्छा होगा। यूनिवर्स के ऊपर हमेशा ट्रस्ट रखिए और देखिए जब भी आप किसी एक भगवान को बहुत ज़्यादा मान रहे हैं तो ना उन वो कहीं ना कहीं आपका कितना भक्ति या डिवोशन उनके तरफ है उसको चेक करते रहते हैं, तो इसके लिए परीक्षा लेते रहते हैं। तो इसीलिए कभी भी ना वो ट्रस्ट या होप आप लूज़ मत कीजिएगा, ठीक है। ये चीज़ यहाँ पे बहुत ज़्यादा मैटर करेगा। और यहाँ पे जैसे कि अगर आप लोग कुछ मतलब ऐसे प्रोफेशन में जाना चाहते हैं जो थोड़ा एकेडमिक से कनेक्टेड है, टीचिंग प्रोफेशन हो गया, ठीक है, तो वहाँ पे आप लोग अच्छा कर पाएंगे। या फिर कुछ हायर स्टडी से रिलेटेड, रिसर्च से रिलेटेड कुछ प्रोफेशन, तो वो आप लोगों के लिए अच्छा रहेगा। या ट्रैवलिंग से रिलेटेड प्रोफेशन भी आपके लिए अच्छा हो सकता है, ठीक है। अभी देखिए अगर आपका जो karakamsa lagna है वो यहाँ पे टेंथ हाउस के साथ कनेक्टेड है लगन चार्ट में, तो यहाँ पे आपका जो soul purpose है वो कहीं ना कहीं आपके करियर या प्रोफेशन के साथ बहुत ज़्यादा कनेक्टेड है।
और यहाँ पे आपके कर्म के साथ, कर्मा के साथ भी बहुत ज़्यादा कनेक्टेड है, तो उसको आपको हमेशा सही रखना होगा। और यहाँ पे आपके फादर के फैमिली के साथ बोल लीजिए या आपके मदर इन लॉ के साथ भी कुछ ना कुछ आपका karmic जर्नी यहाँ पे रह सकता है। यहाँ पे आप लाइफ में एक बहुत अच्छी आ, मतलब मुकाम या रेप्यूटेशन, स्टेटस ये सब अचीव करना चाहोगे और अगर प्लैनेट सपोर्टिव है तो आप अचीव कर भी लेंगे। यहाँ पे पॉलिटिक्स वगैरह में भी आप जा सकते हैं अगर आपका कुछ भी इंक्लिनेशन है, या फिर कोई भी गवर्नमेंट रिलेटेड प्रोफेशन हो गया वो भी आपके लिए अच्छा रहेगा। यहाँ पे प्लैनेट वाइज डिपेंड करेगा कि आप कौन से प्रोफेशन में ज़्यादा अच्छे करेंगे या राशि वहाँ पे टेंथ हाउस में कौन सा मिला है उसके ऊपर भी चीज़ें यहाँ पे वेरी कर सकती है, ठीक है। बट ओवरऑल मैं बोलूँगी अगर आपका जो karakamsa lagna है वो टेंथ हाउस के साथ कनेक्टेड है तो यहाँ पे ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपके कर्म की वजह से किसी की हानि हो, तो ये चीज़ को हमेशा आपको दिमाग में रखना होगा, तो आप लाइफ में बहुत ज़्यादा सक्सेस अचीव कर पाएंगे, एक लीडरशिप पोजीशन तक आप यहाँ पे जा पाएंगे। और यहाँ पे कई बार अथॉरिटीज़ से रिलेटेड कुछ प्रॉब्लम्स भी आपको फेस करना पड़ सकता है अगर मैलिफिक्स बैठ गए सपोज, या आप किसी अथॉरिटी के अंडर नहीं रहना चाहेंगे, खुद का कुछ बिजनेस सेटअप करना चाहेंगे, तो ये चीज़ें भी यहाँ से देखी जाती हैं, ठीक है। अभी अगर आपका जो karakamsa lagna है वो लगन चार्ट के इलेवेंथ हाउस के साथ कनेक्टेड है तो कहीं ना कहीं मैं बोलूँगी कि देखिए अगेन आपका जो soul purpose है ना वो आपके यहाँ पे इच्छा पूर्ति के साथ बहुत ज़्यादा कनेक्टेड है। मतलब आप के लाइफ में आपका जो भी विश है उसको फुलफिल करने के लिए आप कितना ज़्यादा एफर्ट डालते हैं उसके ऊपर आपका पर्पस बहुत ज़्यादा निर्भर करेगा। यहाँ पे ये भी है कि देखिए आ, मतलब फाइनेंशियल जो डेवलपमेंट है वो आपको ज़रूर दिखने को मिलेगा, बट कहीं ना कहीं आप ना थोड़ा बहुत उन्हीं चीज़ों के ऊपर थोड़ा उलझे रह सकते हैं। अगर वैसे कुछ प्लैनेट्स बैठ गए वहाँ पे तो ना कहीं ना कहीं मतलब आपका मेन फोकस अपने अर्निंग की तरफ, इनकम की तरफ ही ज़्यादा रहना फुल लाइफ टाइम तक, ये चीज़ें यहाँ पे देखी जाएंगी। फ्रेंड्स लोगों का बहुत ज़्यादा यहाँ पे आपके ऊपर कुछ इम्पैक्ट देखा जाएगा, मतलब उनका ओपिनियन बहुत मैटर कर सकता है आपके लिए। आपका नेटवर्क सर्कल कैसा है, मतलब प्रोफेशनल नेटवर्क सर्कल बोल लीजिए या आप जिन लोगों के साथ उठते बैठते हैं उनका मतलब अगर सोच सही है तो आप लाइफ में आगे बढ़ पाएंगे, बट अगर आपका नेटवर्क सर्कल किसी तरीके से बहुत ख़राब है ना तो यहाँ पे लाइफ में बहुत प्रॉब्लम्स आप यहाँ पे फेस कर सकते हैं, ठीक है। और अपने मनी और फाइनेंसेस के मैटर में थोड़ा बहुत केयरफुल रहिएगा, बट ओवरऑल यहाँ पे अगर इलेवेंथ हाउस का लॉर्ड भी सही है तो लाइफ में आपने जो भी चीज़ें चाहा है वो आपको ज़रूर मिलेगा। थोड़ा सा लेट हो सकता है थर्टी के बाद मिलना, बिकॉज यहाँ पे ग्रोथ हाउस में गया है तो थोड़ा बहुत थर्टीज़ के बाद यहाँ पे चीज़ें आपको मैनिफेस्ट होते हुए दिखने को मिल सकती है। कहीं ना कहीं एल्डर सिबलिंग अगर आपके लाइफ में है तो मतलब आपकी कोई बड़ी भाई बहन अगर है तो उनके साथ भी आपका कुछ ना कुछ यहाँ पे पर्पस कनेक्टेड हो सकता है। और या फिर आपके जो बड़े भाई बहन हैं उनके साथ आ, मतलब पर्पस कनेक्टेड होना या फिर उनके लाइफ में कुछ प्रॉब्लम्स का सडन आ जाना, देन आप वहाँ पे उनको कुछ हेल्प कर पा रहे हैं, तो इसके थ्रू भी आप अपने जो भी karmic बैगेज है ना उसको रिलीज़ कर पाएंगे, ठीक है। अभी देखिए last but not the least, अगर आपका karakamsa lagna जो है वो लगन चार्ट के ट्वेल्थ हाउस के साथ कनेक्टेड है तो यहाँ पे मैं बोलूँगी कि आपका जो soul purpose है ना वो कहीं ना कहीं मोक्ष के साथ बहुत ज़्यादा कनेक्टेड है, लिबरेशन के साथ कनेक्टेड है। मतलब यहाँ पे देखिए आपको ना मतलब लाइफ में हमेशा थोड़ा ज़्यादा मतलब यहाँ पे सैक्रिफाइस करना पड़ सकता है, रिश्तों के मामले में भी या किसी भी चीज़ में। आप ना बहुत ज़्यादा मतलब अगर सोच रहे हो कि आपको लोगों से चीज़ें मिलेगा तो उससे आपको थोड़ा बाहर निकलना होगा, बिकॉज़ यहाँ पे आप एज अ गिवर यहाँ पे आपका बॉन्ड हुआ है तो यहाँ पे आपको थोड़ा ज़्यादा यहाँ पे देना पड़ेगा तो जाके आपको मतलब इन्वेस्ट करना पड़ेगा तो जाके आपको रिटर्न में कुछ मिलेगा लोगों से। तो ये चीज़ें यहाँ पे देखी जाएंगी। हमेशा कोशिश कीजिए स्पिरिचुअलिटी के साथ कनेक्टेड रहना, लाइफ में थोड़ा योगा मेडिटेशन ये चीज़ें ऐड ऑन रखिए, अदरवाइज़ कुछ ना कुछ आपको मतलब सबकॉन्शियसली कुछ फियर फील होना या फिर एडिक्शन की तरफ आपका कुछ मतलब इंक्लिनेशन चले जाना, तो इसकी वजह से लाइफ में काफ़ी प्रॉब्लम्स आपकी आ सकती हैं। तो इस चीज़ के ऊपर आपको ध्यान रखना होगा। और आपका जो स्लीपिंग साइकिल है, मतलब आप कितने बजे सोने जाते हैं वो सही होना चाहिए। और अगर आपको बहुत ज़्यादा कुछ ड्रीम्स ऐसे आते हैं जो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक हो रहा है, जिस पे आपको मतलब सोने में दिक्कतें आ रही हैं, तो कोशिश कीजिए हनुमान चालीसा चैंट करके फिर आप सोने जाइए, या फिर आप अपने तकिए के नीचे हनुमान चालीसा का जो भी बुक है वो रख दीजिए, तो इससे भी कहीं ना कहीं आपको थोड़ा पॉजिटिविटी फील होगा। और देखिए ट्वेल्थ हाउस के साथ कनेक्टेड है, मतलब आपके past life का कुछ अधूरा कर्म है जो आपने कंप्लीट नहीं किया है, तो इसके लिए वो आपके लाइफ में कहीं ना कहीं वापस आएगा लेसन्स के माध्यम से। और वहाँ पे आपको क्या करना होगा कि आपसे ना बहुत चीज़ें यहाँ पे मतलब ऐसा होगा कि यूनिवर्स के लेसन की वजह से ही आपके लाइफ से वो चीज़ें चली जाएंगी, या फिर आपको ज़्यादा वहाँ पे कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ रहा है, ऐसी चीज़ें यहाँ पे देखी जाती हैं, ठीक है। और यहाँ पे ऑब्वियसली फॉरेन सेटलमेंट के हिसाब से अगर आप बर्थ प्लेस से दूर जाके कुछ करना चाहते हैं उसके हिसाब से अच्छा रहेगा, या फिर फॉरेन रिलेटेड कोई प्रोफेशन वो आपके लिए अच्छा हो सकता है, या फिर नेवी से रिलेटेड हो गया, मतलब कुछ वाटर रिलेटेड, तो वो आपके लिए अच्छा होगा, ठीक है। और ऑब्वियसली अगर आप स्पिरिचुअलिटी से रिलेटेड फील्ड में ही अपना कुछ प्रोफेशन बनाना चाहते हैं तो वो भी आपके लिए अच्छा रहेगा। हॉस्पिटलिटी, हीलिंग रिलेटेड कुछ प्रोफेशन वो आपके लिए अच्छा होगा, ठीक है। बट यहाँ पे मैं बोलूँगी कि ट्वेल्थ हाउस के साथ कनेक्टेड है तो कहीं ना कहीं लाइफ में काफ़ी बार ऐसे फेजेस आ सकते हैं जहाँ पे आप थोड़े अकेले फील करें, आइसोलेटेड फील करें।
तो बट उसी टाइम को ना आपको पॉजिटिवली यहाँ पे चैनलाइज करना होगा। पॉजिटिवली कैसे? अपने इनर हीलिंग के ऊपर काम करना होगा। आप थोड़ा जैसे मेडिटेशन पे थोड़ा वर्क कीजिए और जैसे थोड़ा जैसे मैंने बताया कि कुछ योगा वगैरह अगर आप अपने लाइफ में ऐड रखेंगे वो आपके लिए अच्छा होगा, ताकि आप सबकॉन्शियसली पॉजिटिवली सोच सके चीज़ें। अगर आप मतलब अंदर से बहुत नेगेटिव हो जाएंगे ना तो लाइफ में और ज़्यादा दिक्कतें आपको आ सकती हैं, तो इस चीज़ के ऊपर आपको ध्यान रखना होगा, ठीक है। और कोई भी चीज़ का एडिक्शन आपको यहाँ पे नहीं करना है, बिकॉज़ यहाँ पे ट्वेल्थ हाउस कहीं ना कहीं एडिक्शन का भी हाउस होता है, तो वहाँ पे आपको ध्यान रखने की ज़रूरत है। और यहाँ पे कई बार ग्रैंड पेरेंट्स बहुत इंपॉर्टेंट रोल में आपके लाइफ में हो सकते हैं, उनसे रिलेटेड कई बार अगर वो आपके लाइफ में नहीं है अभी तो उनसे रिलेटेड कुछ मैसेजेस चैनलाइज होना ड्रीम्स के थ्रू, तो ये चीज़ें भी आपको दिखने को मिल सकती हैं, ठीक है। और यहाँ पे अगर ट्वेल्थ हाउस में गया है, कभी-कभी कुछ डोनेशन वगैरह कीजिए, मतलब सपोज अगर ट्वेल्थ हाउस का राशि यहाँ पे किसी का है सेजिटेरियस, ठीक है, तो यहाँ पे उनको थर्सडे के दिन कुछ डोनेशन ज़रूर करना चाहिए, ठीक है। तो आज का जो डिस्कशन है वो हम यहीं तक रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.